किसी भी motorcycle के engine में crankcase के अंदर जितने भी bearings लगते हैं उनको आप कैसे install कर सकते हैं उसके बारे में इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। दो मेथड बताऊंगा, वैसे तरीके तो बहुत सारे होते हैं लेकिन अभी अपन दो मेथड्स के बारे में डिस्कशन करेंगे जो कि सबसे ईजी हैं और सबसे ईजिली एक्सेसिबल भी हैं। Hey guys, my name is Jeet और ये आप कंसिडर कर सकते हैं कि जो हीरो स्प्लेंडर की अपनी जो engine Rebuild series है उसका पहला पार्ट है। ये जो सीरीज़ होने वाली है इसमें छोटी-छोटी काफ़ी सारी वीडियोस आएंगी लेकिन detail उतनी ही रहेगी जितनी अपनी जो एक घंटे वाली engine Rebuild की वीडियो होती है उसमें होती है। तो बस ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और सीधा जो engine का जो crankcase है उसमें bearings कैसे install कर सकते हैं उस प्रोसेस की तरफ मूव ऑन करते हैं। ऑलराइट, तो अभी ये अपने दोनों साइड के जो क्रैंककेसेस हैं वो हैं। ये लेफ्ट साइड का crankcase है जिसको एल एच crankcase बोलते हैं और ये राइट साइड का crankcase है इसको आर एच crankcase बोलते हैं। और इन दोनों में टोटल चार bearings लगते हैं जो crankcase के bearings बोले जाते हैं और उसमें से दो bearings आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। तो सबसे पहले जो पहला मेथड है उसकी हेल्प से ये दोनों bearings install कर लेते हैं। ऑलराइट, तो अभी हम जो राइट साइड का crankcase है उसमें यहाँ पर जो बैरिंग लगता है उसको install करने वाले हैं। तो उसके लिए सबसे पहले तो ये जो crankcase है आप मेक श्योर करें कि ये एकदम अच्छे से क्लीन हो। साथ ही साथ आपको डबल मेक श्योर करना है कि जिस सरफेस पे अपन बैरिंग install करने वाले हैं वो एकदम अच्छे से क्लीन हो। उसके बाद हमें थोड़ा सा engine ऑयल चाहिए और जो बैरिंग है वो चाहिए। bearings के मामले में सिंपल सी चीज़ बता देता हूँ, जहाँ तक हो सके जो ओरिजिनल, जैसे कि अभी मैं हीरो स्प्लेंडर पे काम कर रहा हूँ तो मैं हीरो के पार्ट्स लेकर के आया हूँ, तो ओरिजिनल पार्ट्स यूज़ करें। अगर किसी भी वजह से मिलते नहीं है तो फिर आप जो रेप्यूटेड bearings कंपनी है उनके ही bearings यूज़ करें। और साथ ही साथ engine के कुछ bearings होते हैं उनमें थोड़ा सा डिफरेंस आता है नॉर्मल बैरिंग से, तो वो भी आपको मेक श्योर करना है कि सिमिलर हो। खैर वो किसी और दिन का टॉपिक है, अभी जो बैरिंग है उसको निकाल लेते हैं। वैसे मैंने जो पैकिंग है उसको पहले से कट कर रखा था because मैं दो तीन बार मेक श्योर करना ज़रूरी समझता हूँ किसी भी पार्ट को परचेज करने से पहले, अदरवाइज़ फिर फिटिंग की प्रॉब्लम आएगी तो वैसे ही यहाँ पर पार्ट्स की है वो बहुत ज़्यादा शॉर्टेज रहती है। और अब बारी आती है सबसे पहले जो बैरिंग का आउटर सरफेस है उसको engine ऑयल की हेल्प से लुब्रिकेट करने की, और इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है because हमारा जो engine है उसमें ऑयल हमेशा ही सर्कुलेट करेगा। तो आप जो बैरिंग है उसको अगर engine ऑयल से लुब्रिकेट कर देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस ये मेक श्योर करना है कि आप engine ऑयल से ही लुब्रिकेट करें इसको, गियर ऑयल या फिर और कुछ यूज़ मत करना। engine ऑयल लगाना है सिंपल। और उसके बाद जो इसका स्लॉट है उसके साथ इसको कुछ इस तरीके से प्लेस करना है कि इसका वो वाला सरफेस ऊपर की साइड रहे जिसके ऊपर बैरिंग के नंबर्स वगैरह लिखे हुए हैं, और उसी तरीके से इसको होल्ड रखते हुए सिंपली अलाइन करके प्लेस करना है। और उसके बाद चांसेस हैं कि आप इसको हाथ से भी पुश कर पाएंगे अगर क्लियरेंसेस हैं वो थोड़ी सी वाइड हैं तो। लेकिन आप किसी ऐसे engine पे काम कर रहे हैं जिसमें क्लियरेंसेस हैं वो बहुत ही कम टॉलरेट हैं, तो उसके लिए फिर आपको थोड़ा सा फोर्स है वो अप्लाई करना पड़ेगा। और ऐसा करने के लिए सबसे बेस्ट मेथड ये रहेगा कि आप सेम साइज का जो पुराना वाला बैरिंग है उसको जो नया बैरिंग है उसके ऊपर प्लेस करें, लेकिन उससे पहले मेक श्योर ये अच्छे से आपने क्लीन कर रखा हो, बिकॉज कंटेमिनेशंस सबसे बड़े इनेमीज हैं when it comes to engine rebuild. So just make sure कि आप हमेशा सरफेस को क्लीन रखें। उसके बाद इसको इसके ऊपर कुछ इस तरीके से प्लेस करना है। उसके बाद आपको एक प्लास्टिक हैमर या मैलेट लेना है और उसकी हेल्प से जो ऊपर की साइड अपन ने पुराना वाला बैरिंग रखा है उसको ड्राइव इन करना है, उसके ऊपर टैप करना है बेसिकली। और उसके ऊपर भी आपको 360 डायरेक्शन में टैप करना है ताकि जो नीचे वाला बैरिंग जो हम ड्राइव कर रहे हैं वो इवनली ड्राइव हो। वो अगर किसी भी एंगल पे चला जाएगा तो फिर प्रॉब्लम होने के ज़्यादा चांसेस हैं। और जैसे ही बैरिंग है वो पूरा इंसर्ट हो जाएगा तब आप जो टैप कर रहे थे उस टाइम आपको जो साउंड आ रही थी, पहले जो साउंड थी वो काफ़ी होलो आ रही थी, मींस काफ़ी खोखली साउंड थी, काफ़ी हल्की साउंड थी। लेकिन जैसे ही बैरिंग पूरा इंसर्ट हो जाएगा तो जो साउंड है वो काफ़ी भारी हो जाएगी, काफ़ी हैवी हो जाएगी। बिकॉज पहले हम टैप कर रहे थे तो सिर्फ बैरिंग पे जो फोर्स है वो अप्लाई हो रहा था और बैरिंग अंदर की साइड जा रहा था, लेकिन अभी बैरिंग है वो जो crankcase है उसमें नीचे की साइड टच हो गया है, जिसकी वजह से जो साउंड है वो काफ़ी हैवी हो रही है। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं कि जो बैरिंग है वो इंसर्ट हो गया है। तो एक बैरिंग इस वाले crankcase में हमने इंसर्ट कर दिया। अभी सेम बैरिंग सेम मेथड से मैं दूसरा जो crankcase है उसके अंदर जल्दी से install कर लेता हूँ और फिर हम जो दूसरा मेथड है उसकी तरफ मूव ऑन करते हैं। और लो टॉलरेंस इंजन्स जो होते हैं उनमें सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है कि आप चीज़ों को install करते हैं तो आपको कम एफर्ट लगाना पड़ता है। तो अगर ऐसा है तो आप ये मेथड बिल्कुल आराम से यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जस्ट इन केस ये वाला जो engine है आप इस पे काम नहीं कर रहे, आप किसी ऐसे engine पे काम कर रहे हैं जिसमें जो टॉलरेंसेज हैं वो काफ़ी कम है, मतलब हर चीज़ है वो काफ़ी टाइट फिट होती है, तो उसके लिए मैं जो सेकेंड मेथड आपको बताने वाला हूँ आप वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए ज़रूरत पड़ेगी आपको एक फ्रिज की। बिल्कुल आपने सही सुना है, उसके लिए आपको एक फ्रिज की ज़रूरत पड़ेगी। तो बेसिकली मैंने क्या किया है, ये जो bearings हैं इनको मैंने फ्रीज़र में प्लेस कर दिया था। तो अगर आपने थोड़ी सी भी साइंस पढ़ी है, मीन्स कुछ क्लासेस हैं वो बंक नहीं किए हैं मेरी तरह, तो फिर आपको पता होगा कि जब मेटल को अपन ठंडा करते हैं तो वो श्रिंक होता है, वो सिकुड़ता है। तो उसी प्रिंसिपल के बेस पे मैंने इसको ठंडा किया है, लेकिन अभी इसको थोड़ा सा बाहर की तरफ से क्लीन करेंगे बिकॉज इसमें अभी मॉइस्चर है थोड़ा सा, और मॉइस्चर है वो कोरोजन क्रिएट करता है जो कि अपन नहीं चाहेंगे। तो इसको अभी मैंने बाहर की साइड से क्लीन कर लिया है। इस पर अभी थोड़ा सा engine ऑयल अप्लाई करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे, और ये काम हमें थोड़ा जल्दी करना है बिकॉज अदरवाइज़ ये फिर से रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा। मार्किंग्स है उसको ऊपर की तरफ रखते हुए जिस स्लॉट में हमें इसको प्लेस करना है मेक श्योर वो क्लीन हो, और उसके बाद इसको जस्ट कुछ इस तरीके से ड्रॉप करना है और फिर आप इसको प्रेस करें।
अभी ये वाला जो बेरिंग है हीरो की बाइक्स में, इसकी जो टॉलरेंस है वो थोड़ी सी लेस रहती है as compare to this bearing, तो इसको आपको थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपने इसको टाइम दिया होता, बिकॉज मैंने इसको हार्डली 15 या 20 मिनट के लिए ठंडा किया है, लेकिन अगर आपने इसको 3-4 घंटे के लिए ठंडा किया होता और एज इट इज़ ला करके आप इसको प्लेस कर देते तो चांसेस हैं कि ये बिना किसी टैप करे हुए ये आसानी से फिट हो जाता। लेकिन अभी मैंने, बिकॉज मेरे को वीडियो बनाना है, तो मैंने इसको फ्रिज के बाहर भी काफ़ी देर तक रखा है, बिकॉज मेरे को बक बक करना पड़ता है ना <laughs> एक्सप्लेन करने के लिए। तो अभी अपन क्या करेंगे, पुराना बैरिंग यूज़ करेंगे और उसकी हेल्प से इसको ड्राइव इन करेंगे। और अभी ये लास्ट वाला बचा है। मान लेते हैं कि अपने पास जो पुराना वाला बैरिंग है वो नहीं है, तो आप जो सॉकेट मेथड है वो भी यूज कर सकते हैं। अब सॉकेट मेथड क्या है, तो बेसिकली जो सॉकेट का आउटर डायमीटर है उसको अभी अपन बैरिंग को install कर रहे हैं तो उसका जो आउटर डायमीटर है वो इंसर्ट हो रहा है, तो उसके बराबर का सॉकेट लेकर के कुछ इस तरीके से इसके ऊपर प्लेस करना है। और उसके बाद आप चाहें तो इसके ऊपर टैप कर सकते हैं या फिर इसका जो एक्सटेंशन आता है उसको लगा करके उसके ऊपर टैप कर सकते हैं। टैप वैसे ही करना है जैसे मैंने बताया 360 इवनली, जिससे कि जो बैरिंग है वो इवनली इंसर्ट हो। एंड दैट्स इट। ऑलराइट, तो बस कुछ इसी तरीके से आप जो bearings हैं उनको install कर सकते हैं। दो मेथड्स मैंने बताए, लेकिन उनमें जो सेकंड वाला मेथड है वो उतने अच्छे से परफॉर्म नहीं हो पाया, बिकॉज ऑब्वियस सी बात है यार, वीडियो बनाने में टाइम निकलता है और ठंडी चीज़ें, अभी गर्मी का टाइम चल रहा है तो काफ़ी जल्दी गर्म तो नहीं होती बट रूम टेम्परेचर पर तो आ ही जाती हैं। तो आप ये वीडियो देख करके डिसअपॉइंट मत हो जाना, जो कोल्ड वाला मेथड है वो भी काम करता है, so just relax about that. लेकिन फिर भी किसी वजह से आपको ये दोनों मेथड्स ही समझ में नहीं आ रहे तो अपने आसपास एक अच्छी सी प्रेस मशीन ढूंढ लो, जो कि बेसिकली हाइड्रोलिक प्रेस होती है, उसकी हेल्प से जो bearings है उनको install करते हैं और वो काफ़ी सही रहता है अगर आपने सही बंदा ढूंढ लिया काम करने वाला तो। तो बस गाइज आई थिंक इस वाली वीडियो के लिए बस इतना ही था। आई होप इस वीडियो से आपकी bearings को कैसे install कर सकते हैं उससे रिलेटेड कुछ क्वेरीज हैं वो कम हुई होंगी। उसके अलावा आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल भी बिना हिचकिचाहट के पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, channel को सब्सक्राइब कर लेना, और आपको लगता है कि कोई आपके ग्रुप में ऐसा बंदा है जिसके लिए ये वीडियो है ये काफ़ी यूज़फुल हो सकती है तो उसके साथ इसको शेयर भी कर देना।